आपका पहला सवाल वो कौन सा जीव है जो तीन साल तक सोता है आप्शन है A. बिच्छू, B. भालू, C. धरियाल, D. घूनधा सही उत्तर है, D. घूनधा आपका दूसरा सवाल किस देश में सूरज 76 दिनों तक नहीं डूपता है आप्शन है A. थाइलेंड देश में, B. नार्वे देश में, C. इरान देश में, D. पेरु देश में तही उत्तर है, B. नार्वे देश में आपका तीसरा सवाल, दुनिया में सबसे ज़्यादा आस्मानी बिजली कहां गिरती है आप्शन है A. अफ्रीका में, B. मलेशिया में, C. श्रीलिंका में, D. आस्ट्रेलिया में सही उत्तर है, A. अफ्रीका में आपका अगला सवाल, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह था आप्शन है A. रोहनी, B. एपल, C. आर्यभट, D. भासकर इस सवाल का सही उत्तर है आपका अगला सवाल, लोगों ने सबसे पहले किस जानवर का दूद प्या था आप्शन है A. उत्नी का दूद, B. भीर का दूद, C. बत्री का दूद, D. गाय का दूद इस सवाल का सही उत्तर है बी, भीर का दूद, आपका अगला सवाल, भारत से कोहिनूर हीरा किस ने लुटा था आपका ओप्शन है A. शाह जहाने, B. शाहित खानने, C. अकबर ने, D. नादिर शाहने इस सवाल का सही उत्तर है आपका सात्वा सवाल, किस देश के लोग सबसे ज़्यादा साइकल चलाते है ओप्शन है A. डेनमार्क देश के लोग B. अमेरिका देश के लोग C. नीदरलेंड देश के लोग D. श्रीलिंका देश के लोग सही उत्तर है C. नीदरलेंड देश के लोग आपका आठवा सवाल कौन सा देश इंगलेंड का कभी गुलाम नहीं हुआ आपका ओप्शन है A. चीन देश B. भारत देश C. पकिस्तान देश D. अमेरिका देश आपका सही उत्तर हो जाएगा A. चीन देश आपका अगला सवाल शरीर का कौन सा अंग आग में नहीं जलता है ओप्शन है A. हाथ B. नाखुन C. दिल D. आख सही उत्तर है B. नाखुन दोस्तों अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद आपका दस्वा सवाल भारत में कुल कितने जिले हैं? ओप्शन है A. 605 जिले B. 640 जिले C. 780 जिले D. 705 जिले सही उत्तर है C. 780 जिले आपका अगला सवाल किसे भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? आपका ओप्शन है A. राहुल गांधी B. राजा राम मोहन राए C. स्वामी विवेकानन D. महात्मा गांधी आपका सही उत्तर है B. राजा राम मोहन राए आपका बारा हुआ सवाल कौन सा जानवर की जीब काली होती है? आपका ओप्शन है A. शेर B. जिराफ C. कुत्ता D. हिर्ण आपका सही उत्तर है B. जिराफ आपका तेरा हुआ सवाल हिंदी बोलने वाली रोबोट का क्या नाम था? आपका ओप्शन है A. कैट्रीना B. हिमानशी C. रेश्मा D. इनने से कोई नहीं आपका सही उत्तर है C. रेश्मा आपका अगला सवाल फतेह पुर्शिकरी किस राज्य में स्थित है? इस सवाल के आपको आप्शन नहीं दिये जाएंगे यदि आपको इसका उत्तर पता है तो कमेंट कीजिए और अगर नहीं पाता है तो अगली वीडियो का इंतेजार कीजिए पारत में कुल कितने रेल गाडिया है? आपका ऑप्शन है A. दस हजाग B. पाँच लाग C. तेरह लाग D. साथ लाग आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन C. तेरह हजाग